ये जो MX3 वाला वेरिएंट है, इसमें आपको ना बहुत अच्छे अच्छे एडिशनल फीचर्स मिलता है। सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि Nexon का फ्रंट एंड थोड़ा बेटर दिखता है, क्योंकि दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जहाँ पे Nexon बेटर लगता है। एक तो यहाँ पे आपको डे टाइम रनिंग एलईडी मिलता है बेस वेरिएंट से। जब आप शोरूम जाओगे, आपको ऐसा लगेगा कि हाँ भाई टच स्क्रीन बड़ा है। आपको डीलरशिप पर भी ये बोलेंगे कि इसका टच स्क्रीन जो है सबसे बड़ा है इस सेगमेंट में 10.25 इंच का है। XUV 3XO के जो बेस मॉडल वाले ऊपर वाला मॉडल है, उसमें आपको 10.25 इंच का टच स्क्रीन सिस्टम तो मिलेगा, बट उसमें एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले नहीं है। हेलो दोस्तों, welcome to the channel, thank you so much for tuning in. आज ना बहुत इंटरेस्टिंग सा कंपैरिजन वीडियो है। मैं कंपेयर करने वाला हूँ Nexon के बेस मॉडल और मिड ट्रिम्स आपके XUV 3XO के साथ, क्योंकि जो मिड वेरिएंट्स और जो बेस वेरिएंट्स है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है दोनों के, तो इन दोनों को हम कंपेयर करेंगे और आपको मैं बताऊंगा। हम शुरू करते हैं XUV 3XO के MX1 variant से, जो ओनली पेट्रोल में अवेलेबल है, ओनली मैनुअल में आपको मिलता है। और हम Nexon के स्मार्ट वेरिएंट से शुरू करते हैं, जो Nexon का बेस मॉडल है पेट्रोल में, और उसके बाद हम वेरिएंट को कंपेयर करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा वेरिएंट आपके लिए बेहतर होगा। अभी आप स्क्रीन में देख सकते हो दोनों के बेस मॉडल्स है व्हाइट कलर में। It's called as Everest white in XUV 3XO, but at the end of the day दोनों कलर्स व्हाइट है, बहुत स्लाइट चेंजेस है इन शेड्स में। बट अगर आप फ्रंट एंड से शुरू करते हो तो यहाँ पे, ठीक है, मैं आपको पहली बात तो प्राइस डिफरेंस बता देता हूँ। XUV 3XO जो है 7.5 लाख से शुरू होता है बेस मॉडल, और 60 से लेके 70,000 एक्स्ट्रा देके आपको Nexon का स्मार्ट वेरिएंट की तरफ जाना होगा। Is it worth spending 60 to 70,000 to get Nexon base model? वो हम बात करेंगे, फीचर्स भी कंपेयर करेंगे। फ्रंट एंड की तरफ आते हो तो फ्रंट एंड में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि Nexon का फ्रंट एंड थोड़ा बेटर दिखता है, क्योंकि दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जहाँ पे Nexon बेटर लगता है। एक तो यहाँ पे आपको डे टाइम रनिंग एलईडी मिलता है बेस वेरिएंट से। जो XUV 3XO है यहाँ पे आपको हैलोजन बल्ब्स मिलता है, तो सामने की तरफ से कोई देखता है और हैलोजन बल्ब देखता है तो वो समझ जाता है कि ये बेस वेरिएंट है। बट Nexon का बेस वेरिएंट देख के कोई क्लियरली बता नहीं सकता है कि ये बेस वेरिएंट है, क्योंकि आपको DRLs मिलता है और बहुत अच्छा लगता है फ्रंट से। अभी हम साइड से देखेंगे तो एक पॉइंट आपको बहुत क्लियरली दिखेगा, वो है कि इसका जो साइड मिरर्स है वो बॉडी कलर्ड नहीं है दोनों में, दोनों में ब्लैक है। बट XUV 3XO में एक इंटरेस्टिंग सा फीचर है, वो ये है कि इसका जो डिज़ाइन है अपर एरिया में इन्होंने पियानो ब्लैक फिनिश दिया है, जो काफ़ी अच्छा लगता है बेस वेरिएंट में। हम ये देख के बोल नहीं सकते कि ये बेस वेरिएंट है, क्योंकि इसमें कुछ डिफरेंस ऑफ फिनिशिंग है। दोनों में आपको साइड मिरर में इंडिकेटर्स मिलता है, बट अगर हम दोनों को कंपेयर करेंगे तो XUV 3X से थोड़ा बेटर दिखता है। बट साइड की तरफ आता है तो यहाँ पे बहुत मेजर डिफरेंस एविडेंट है दोनों में, और क्लियरली यहाँ पे XUV 3XO better दिखता है एक्सटीरियर अपीयरेंस में। थोड़ा सा वेट कीजिए, इंटीरियर में भी हम जाएंगे, इंटीरियर की भी बात करूंगा मैं। सबसे बड़ा डिफरेंस इन दोनों में यह है कि यहाँ पे दोनों में आपको व्हील कैप नहीं मिलता, आपको बाहर से लगाना होगा, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम इतना एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे। बेस वेरिएंट में यूजुअली कंपनीज आपको एलॉय व्हील्स छोड़ो, व्हील कैप भी नहीं देते हैं। दूसरा बड़ा डिफरेंस है कि यहाँ पर Nexon में आपको डोर हैंडल्स है वो मैट मिलता है, जो बहुत अजीब लगता है आज के टाइम में। आई थिंक बॉडी कलर वो दे सकते थे, इतना बड़ा ये प्राइस डिफरेंस नहीं होता, बट यहाँ पर उन्होंने ये दिया है तो ये देख के कोई भी बोल सकता है कि भाई ये बेस वेरिएंट ही है। तो साइड प्रोफाइल के एक्सटीरियर में अगर साइड प्रोफाइल में देखते हो तो महिंद्रा का XUV 3XO looks so much better because of this major change, जहाँ पे आपको बॉडी कलर्ड मिलता है। तो बाहर से आप इसमें व्हील कैप लगा दोगे तो साइड से आपको कोई बोल नहीं सकता है कि ये बहुत बेस वाला वेरिएंट है। आप कंपनी से अगर व्हील कैप लगा लोगे यहाँ पे तो काफ़ी डिसेंट लगता है साइड से। अभी हम रेयर की तरफ बढ़ते हैं। दोनों के रेयर डिज़ाइंस को देखते हो तो काफ़ी डिफरेंट है। मुझे पर्सनली लगता है कि Nexon का रेयर डिज़ाइन इंटरेस्टिंग है पुराने वाले मॉडल से, बट इसका एक मेजर डिफरेंस ये है कि आपको कनेक्टिंग लाइट Nexon के बेस मॉडल में भी मिलता है, जो आपको XUV 3XO में नहीं मिलता। XUV 3XO का जो कनेक्टिंग लाइट है वही उसका स्पेशलिटी है टॉप मॉडल में, जो इसके डिज़ाइन को एनहांस करता है। बट यहाँ पे आप देखते हो तो बेस मॉडल में एक ब्लैक बार मिलता है और ये काफ़ी अजीब लगा मुझे पर्सनली। अगर आपको पसंद आता है then that is well and good, but clearly हम यहाँ पे देख सकते हैं कि Nexon के फ्रंट डिज़ाइन और रेयर डिज़ाइन बहुत बढ़िया है और आप बता नहीं सकते हो कि ये बेसिकली बेस मॉडल है। तो हम डिज़ाइन को कवर कर चुके हैं, एक बार टॉप के तरफ भी जाएंगे। टॉप के तरफ आप जाओगे तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो। सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि यहाँ पे जो रूफ है इसमें थोड़ा सा आपको क्रीसेस और कट्स दिखाई देता है Nexon में। XUV 3XO is quite simple. So if you have a walk around again, दोनों का आप देख सकते हो रेयर का डिज़ाइन ऐसा है, जो फ्रंट एंगल से देखते हो तो it looks like this the base model. मुझे पर्सनली लगता है कि एक्सटीरियर लुक की बात करें तो XUV 3XO का बेस मॉडल अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे थोड़े से पॉइंट्स हैं Nexon में जो इस डिज़ाइन को देख के कोई भी बता सकता है कि हाँ भाई ये बेस मॉडल है, like the handles, side mirrors और wheel cap. So I think exterior design की बात करें XUV 3XO looks a little decent. अभी हम इंटीरियर की तरफ बढ़ते हैं, जो आई थिंक एक बहुत इंपॉर्टेंट सा एरिया है। यहाँ पे दोनों आप मैं आप देख के बता सकते हो कि दोनों के दोनों बेस वेरिएंट है, क्योंकि इंफोटेनमेंट सिस्टम मिसिंग है दोनों में। So that is not surprising. और दूसरी बात है कि Nexon में बहुत ज़्यादा पार्ट शेयरिंग हुआ है। बेस मॉडल में आप देखते हो ना तो एक डिसअपॉइंटिंग चीज़ है कि भाई ये लोग ने टियागो का स्पीडोमीटर क्लस्टर दिया है। मुझे पर्सनली इनका जो डिजिटल मीटर है वो कैलकुलेटर डिस्प्ले के साथ मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आता है, और Nexon में आपको उस तरह का एक अजीब सा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जो पर्सनली मुझे लगता है कि थोड़ा बेटर हो सकता था। But X U V three XO के बेस मॉडल में पुराने वाले XUV300 का ही स्पीडोमीटर अवेलेबल है, जो लुक्स को थोड़ा सा बेटर बना देता है। स्टीयरिंग व्हील की डिज़ाइन की बात करें तो टाटा क्लियरली विंस here, क्योंकि मॉडर्न है, सो डिफरेंट लगता है, इट्स इल्यूमिनेटेड। बट ओवरऑल अगर हम देखें, सबसे बड़ा डिफरेंस आपको नज़र आएगा सेंटर कंसोल एरिया में। ये जो सेंटर कंसोल एरिया है, इसका डिज़ाइन बहुत अजीब सा है, तीन नॉब आपको मिलता है। मुझे एक बात समझ नहीं आ रहा था कि जब आप पंच जैसे कार में एक अच्छे से डिज़ाइन बना रहे हो, इवन फॉर मैनुअल एसी, तो आप यहाँ पे भी बना सकते थे। आप एक बार पंच का बेस मॉडल का डिज़ाइन देख लीजिए, उसका डिज़ाइन बहुत बढ़िया है, इवन अल्ट्रॉस का अच्छा है। पता नहीं nexon में इन्होंने ये ऐसा तीन नॉब क्यों दिया है। Not an issue if you go to the XUV 3XO, इसका जो सेंटर कंसोल एरिया है वो आपको XUV300 का याद दिलाएगा। काफ़ी नीट है, वेरी वेरी नाइस डिज़ाइन। और इवन आप गियर नॉब का डिज़ाइन देख लो, जो nexon है उसमें आपको कुछ भी कोई डिज़ाइन नहीं मिलता है, काफ़ी बेसिक सा गियर बॉक्स का डिज़ाइन लगता है। शेप दिया है इन्होंने बट उस पर कोई मेजर डिज़ाइन नहीं है, तो काफ़ी बेसिक लगता है। XUV 3XO looks very neat and elegant. और ये अगर आप टॉप मॉडल में भी देते हैं ना ऐसा वाला डिज़ाइन मैनुअल में, तो हम बता नहीं सकते थे, क्योंकि इसमें वैसा ही गियर बॉक्स का डिज़ाइन है जैसे आपको टॉप मॉडल में मिलता है। उसके अलावा आप अगर ओवरऑल देखते हो, the two tone dashboard also help, क्योंकि nexon में आपको ऑल ब्लैक का डैशबोर्ड मिलता है। Other than that the overall design की बात करें, दोनों कार्स डिसेंट दिखते हैं, but I have to give it to XUV 3XO here, क्योंकि इसके बेस मॉडल में भी काफ़ी डिसेंट सा डिज़ाइन है और मुझे सेंटर कंसोल का एरिया काफ़ी अच्छा लगा। ये पुराने वाले मारुति 800 के टाइम का अभी भी ये लोग डिज़ाइन दे रहे हैं। इनफैक्ट ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि टाटा वालों के पास है एक ऑप्शन जहाँ पे वो पंच या अल्ट्रॉस के बेस मॉडल का जो एच वैक कंट्रोल्स है वो यहाँ पे दे सकते, तो उन्होंने नहीं दिया है। So it's really confusing to me. अब पीछे की तरफ बढ़ते हैं। I think we have to go to the back seat, but I think एक बहुत इंपॉर्टेंट सा फीचर है uh, जो I think XUV 3XO में अवेलेबल है, जो आपको मैं अभी बताऊंगा, जो आई थिंक बेस मॉडल में हम एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। अगर हम पीछे के सीट की तरफ आते हैं तो आप देख सकते हो कि देखो बेस मॉडल या टॉप मॉडल में लेग रूम में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि बेसिकली दोनों कार जो है वो सेम कार्स है, बस फीचर्स में फ़र्क आता है टॉप मॉडल और बेस मॉडल में। तो स्पेस आपको बढ़िया मिलता है। साढ़े सात लाख रुपए में XUV 3XO में बढ़िया स्पेस मिल रहा है, और आठ लाख के अंदर आपको जो nexon का बेस मॉडल मिल रहा है वहाँ पर भी बढ़िया सा स्पेस मिल रहा है। दूसरी बात जो मुझे पर्सनली पसंद आया, जो मैं आपको बताया नहीं, वो है कि इसके बेस मॉडल में आपको आर्मरेस्ट मिलता है। आपको कोई भी कार बेस मॉडल में आर्म रेस्ट ऑफर नहीं करता है। तो hats off to Mahindra for this great thing, क्योंकि जो बेसिक वाले फीचर जो आपके लिए ज़रूरी है इंटीरियर में, वो सब कुछ दिया है महिंद्रा वालों ने। बट जैसे मैं इसके पहले वीडियो में भी बता रहा था, वो एक वीडियो आपने नहीं देखा है जहाँ पे मैंने XUV 3XO के सारे वेरिएंट्स को ब्रेक डाउन किया, वो वीडियो देख लीजिए। वहाँ पे मैंने बताया था कि ये जो बेस मॉडल का स्कैम है, ऐसा होता है कि ये लोग बेस मॉडल लॉन्च कर लेते हैं बहुत कम प्राइस में, फिर उसके प्राइजेस बढ़ाने लगते हैं और आपको ये ये ऑफर नहीं करते हैं। बेस मॉडल बोलते हैं कि स्टॉक नहीं है, फिर स्टॉक नहीं है, स्टॉक नहीं है करके आप वेट करते रहोगे, फिर जब स्टॉक अवेलेबल होगा तब प्राइसेस बढ़ जाएंगे। I hope Mahindra does not do it, but अगर आपको साढ़े सात लाख रुपए में ये कार मिल रहा है, इट्स अमेजिंग। अभी जैसे मैं आपको बता रहा था, एक तो आर्मरेस्ट मिलता है आपको, और दूसरी बात रेयर एसी वेंट भी ऑफर कर रहा है XUV 3XO। पता है, मैंने खुद बोला है कि rear AC vent is a gimmick, क्योंकि वो बस रिसर्कुलेशन करता है। रेयर एसी के अंदर कोई एसी का यूनिट नहीं होता, बट स्टिल ये ऑफर कर रहा है और रिसर्कुलेशन में मदद करता है। So I have to give this point to XUV 3XO। और यहाँ से हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ड्राइव मोड्स अवेलेबल है Nexon में, जो XUV 3XO में अवेलेबल नहीं है। और ड्राइव मोड्स अच्छा फीचर है, it's a decent feature and I think I need to appreciate Tata to give drive modes even on the base variant. अभी हम देखते हैं सीट्स देखते हैं तो दोनों में आपको आर्मरेस्ट जैसे फीचर्स नहीं मिलते हैं, बट यहाँ पे दोनों कार्स आपको एडजस्टेबल रेयर हेडरेस्ट ऑफर करते हैं बेस मॉडल से, so which is an excellent thing. So अगर आप ओवरऑल uh, डिज़ाइन देखते हो तो यहाँ पे दोनों कार्स में आपको डिफॉगर और रेयर वॉश एंड वाइप नहीं मिलता है। यहाँ पे आप एक और पॉइंट ऑब्जर्व कर रहे हो इंटीरियर में, दोनों कार्स में देखो, Nexon में वो पुराना वाला जो हैंडल है वो दिया है इन्होंने पावर विंडो को कंट्रोल करने के लिए, और XUV 3XO में पावर विंडो ऑफर कर रहा है। चारों के चारे पावर विंडोज, बहुत बड़ी बात है। I think um, ये ना एक ऐसा फीचर है जो आप बाहर से लगाओगे तो ये प्रॉब्लम कर सकता है, क्योंकि आफ्टर मार्केट फिटिंग करना पावर विंडो कोई मजाक नहीं है, कुछ इश्यूज हो जाता है और वारंटी भी वॉइड हो जाता है। और ये ब्रांड एक महिंद्रा इनके बेस मॉडल में पावर विंडोज ऑफर कर रहा है, जो बहुत अच्छी बात है। सो I am really surprised कि ये पावर विंडोज ऑफर कर रहे हैं। और दूसरी बात जो मैं बताना भूल गया आपको, उसके लिए हमें फ्रंट की तरफ जाना होगा। फ्रंट की तरफ मैं जाके आपको बताऊंगा कि जो इसका आप यहाँ पे देखते हो तो ये मुझे बहुत अजीब सा लगा, ये मुझे बहुत अजीब सा लगा क्योंकि ये कोई सेफ्टी फीचर है। आप इलेक्ट्रिकली आपके मिरर को एडजस्ट नहीं कर सकते हो। XUV 3XO में इन्होंने electrically adjustable O R V M दिया है, तो अंदर बैठ के आप दोनों विंडोज, आप दोनों साइड के O R V Ms, outside rear view mirrors को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो। बहुत अच्छा फीचर है, मुझे लगता है कि one of the best feature है ये। यहाँ पे XUV 3XO के MX1 variant में मेरे लिए सरप्राइजिंग फीचर्स है, सेफ्टी के सारे स्टैंडर्ड फीचर्स आपको मिलता है, Nexon में भी मिलता है, वो दोनों ब्रांड्स सेफ्टी ऑफर कर रहा है right from the base variant. छह एयरबैग्स आपको मिलेगा, आइसोफिक्स, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट भी है, एडजस्टेबल ओ आर भी है। मैं मानता हूँ कि एक सेफ्टी फीचर है जो आपको बेस मॉडल में मिलता है, बहुत अच्छी बात है। इंजन स्टार्ट स्टॉप, ये स्टार्टर वाला बटन नहीं है, इसमें आपको वो रिमोट वाला की नहीं मिलता है, आपको वो की होल में डाल के ओपन करना होगा। ये स्टार्ट स्टॉप जो है वो बेसिकली ट्रैफिक में कार बंद हो जाता है और ऑटोमेटिकली स्टार्ट होता है जब आप क्लच यूज करते हो माइलेज को बढ़ाने के लिए, वो वाला इलेक्ट्रिकल स्टॉप स्टार्ट है ये। स्मार्ट स्टीयरिंग सिस्टम है, इसका मतलब है कि स्टीयरिंग का वेट थोड़ा आप चेंज कर सकते हो। ये मुझे लगता है गिमिक है, इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ता है। As long as your feedback of your steering is good and weight अगर अच्छे से बिल्ड करता है then you don't need all of these features. All power windows की बात करें तो ये मेरे लिए हाईलाइट है। चारों के चारों डोर्स में आपको पावर विंडो मिलता है जो Nexon में नहीं मिलता है आपको, और ड्राइवर वन टच विंडो भी मिलेगा आपको इस कार में। Front armrest with storage is a super feature. दूसरी बात है जो स्पेस है ना वो भी काफी यूजफुल होता है। अगर छोटे जो वायर्स है वो सब आप आपके सेंटर आर्मरेस्ट के अंदर डाल सकते हो तो काफी क्लीन लगेगा। मैं आपको बता रहा हूँ ये काफ़ी इरिटेटिंग चीज़ है क्योंकि आर्मरेस्ट जब नहीं होता है तो स्पेस का भी एक प्रॉब्लम हो जाता है, तो सारा जो भी आपके वायर्स और बाकी के जो भी पार्ट्स है वो आपको सेंटर कंसोल के एरिया में रखना होगा जो आपको हमेशा दिखाई देंगे, तो काफ़ी मेसी लगता है वो। तो ये बहुत बढ़िया सा फीचर लगा मुझे। रेयर एसी वेंट मिलता है। और दूसरी बात जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया, फ्रंट के यूएसबी 4 देता है, यूएसबी सी दे रहा है, 12 वोल्ट का सॉकेट भी दे रहा है, एडजस्टेबल सेकेंड रो में सीट्स, रिवर्स पार्किंग सेंसर जो मैंडेटरी है उनको देना ही है, front height adjustable seat belt, 3 point seat belt for all passengers, फिर bi halogen projector headlights, projector headlamps दे रहा है यहाँ पे, वहाँ पे आपको डे टाइम रनिंग एलईडीज मिल रहा है, यहाँ पे वो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स दे रहा है। So these are some of the interesting features. अभी Nexon के स्मार्ट के साथ हम कंपेयर करते हैं जो ऑलमोस्ट एक सिक्सटी टू सेवेंटी थाउजेंड के प्राइस डिफरेंस के साथ आता है। यहाँ पे भी आपको सेफ्टी के सारे फीचर्स मिल रहा है, से, ड्राइव मोड्स मिल रहा है, इल्यूमिनेटेड लोगों का स्टीयरिंग व्हील मिल रहा है, जो पर्सनली मुझे सबसे बड़ा गिमिक लगा। पता नहीं टाटा को क्यों कर रहे हैं ये सब। They could have worked on some of the other areas like improving their service and instead of offering features like illuminated steering. I really don't know what is the purpose of this. हाँ, लुक्स को मैं भी बढ़ा देगा, बट मुझे यूजेबिलिटी की बात करें ना तो मुझे ये काफ़ी इरिटेटिंग लगा ये स्टीयरिंग व्हील। मैं मेरे आप वीडियोस देखते हो, रिव्यूज देखोगे ना तो आपको मैं वहाँ पे बता रहा हूँ, आप एक बार देख लीजिए। फ्रंट के पावर विंडोज है, रेयर के नहीं है। मुझे लगता है कि बेस मॉडल में देना चाहिए था, costing 60,000 more than XUV 3XO. Uh, other than that, आपको parking sensors, uh, central lock, hill hold control मिलता है यहाँ पे, which is an again an extra feature. Uh, देखिए इसमें से सबसे यूनिक फीचर की अगर हम बात करते हैं जो आपको XUV 3XO में नहीं मिलता है वो है, uh, हिल होल्ड कंट्रोल। फिर उसके बाद, uh, और कोई क्रेजी वाला फीचर नहीं है, तो only for hill hold control एक एक्स्ट्रा फीचर है।
अदर देन दैट मेरे हिसाब से X U V three X O का M X one is clearly the winner. अगले वेरिएंट की तरफ बढ़ने के पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर ये कार आप बुक कर सकते हो और आपको साढ़े सात लाख रुपए में ये कार मिलेगा तो ये आप आंख बंद करके ले सकते हो, कोई डाउट नहीं है उस पर, क्योंकि जिस तरह के फीचर्स ये बेस मॉडल में ऑफर कर रहा है आज के टाइम में कोई भी ब्रांड ये ऑफर नहीं कर रहा है, वो एक बात है। बट अगर आप Nexon और X U V three X O को कंपेयर करते हो, X U V three X O का ड्राइविंग एक्सपीरियंस बेटर है, जैसे हम XUV300 से जानते हैं, इसका जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो बेटर है, गियर बॉक्स बहुत अच्छे से काम करता है, suspension is quite good. Nexon is a good car, but अगर आप ड्राइविंग एक्सपीरियंस की बात करते हो X U V three X O clearly wins. और अगर रेयर सीट की बात करते हो तो यहाँ पर भी XUV3XO में बहुत ज़्यादा स्पेस मिलता है आपको फॉर रेयर पैसेंजर्स, क्योंकि ये एक्चुअली एक mid size compact SUV था सैंगयोंग की तरफ से, जो महिंद्रा ने इसको कट करके छोटा बना दिया। द ओनली एरिया जहाँ पे Mahindra X U V three X O सफर करता है, जो आपको पता रहना चाहिए, वो है boot space. Boot space Nexon में बेटर मिलेगा। Nexon is a more practical car, क्योंकि XUV3XO में आप आपके फैमिली के साथ कहीं जाते हो वो कंफर्ट में रहेंगे, बट उनका लगेज रखने के लिए वहाँ पे आपको ज़्यादा स्पेस नहीं मिलेगा। So that is one problem that X U V three X O has. और दूसरी बात यह है कि जो ओवरऑल डिज़ाइन है, मुझे पर्सनली लगता है कि Nexon क्लासी सा लगता है, बेटर लगता है लुक्स पे। बट बेस मॉडल की अगर हम बात करें, XUV3XO clearly wins by a huge huge margin. तो बेस मॉडल आप ले सकते हो साढ़े सात लाख में, आंख बंद करके ले लीजिए। अभी नेक्स्ट वेरिएंट की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि सारे वेरिएंट्स तो वैल्यू फॉर मनी नहीं हो सकते हैं। बहुत सारे ऐसे वेरिएंट्स रहेंगे जो, जो कोई सेंस नहीं बनते, जैसे मैंने लास्ट टाइम आपको बोला था XUV3XO में, आज आपको मैं और क्लियरली उसको एक्सप्लेन करूंगा। अब नेक्स्ट वेरिएंट में Nexon strikes back by being more value for money, explain करूंगा मैं आपको। लगभग 10 से लेके 15,000 का प्राइस डिफरेंस है Nexon स्मार्ट प्लस और MX2 Pro में। मैं MX2 cover नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो ओनली डीजल में अवेलेबल है, वो डीजल का बेस मॉडल है, तो डीजल मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा हूँ। अगर आप डीजल का चाहते हो तो डिमांड करोगे तो मैं जरूर उस पर वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मैं सारे वेरिएंट्स में वीडियो बनाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा होगा, कोई देखेगा नहीं। So there is no point in making such long videos. जो आप डिमांड करोगे उसके ऊपर मैं वीडियोस बनाऊंगा, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कौन सा वीडियो देखना है, किस तरह का वीडियो देखना है, मैं ज़रूर बनाऊंगा। और प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए, हमारे फैम-, फैमिली का पार्ट बनिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो। अब दोनों के फ्रंट डिज़ाइन देखते हो ना, तो Nexon का जो स्मार्ट वेरिएंट है, स्मार्ट प्लस, इसमें एक्सटीरियर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और मुझे डिसअपॉइंटिंग लगा क्योंकि जो ऊपर वाले वेरिएंट्स लेते हैं तो उनको एक्सटीरियर में चेंजेस चाहिए, वो नहीं बताना चाहते कि ये बेस वेरिएंट है, बट Nexon ने उतना ज़्यादा काम नहीं किया एक्सटीरियर में। बट नॉट टू से कि XUV3XO में बहुत मेजर डिफरेंसेस है एक्सटीरियर में। जो भी चेंजेस है इस वेरिएंट में, बेस वेरिएंट के ऊपर वाले वेरिएंट में, वो सब कुछ इंटीरियर में, जो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। बट अगर आप साइड में देखते हो ना, तो एक बड़ा सा चेंज है कि यहाँ पे आपको व्हील कैप मिलता है XUV3XO में, जो Nexon में नहीं मिलता है। Nexon में कोई व्हील कैप नहीं है।
तो ये मॉडल आप बेस मॉडल ही लगता है और इतना प्राइस डिफरेंस के बाद भी इसमें कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। उसके अलावा अगर आप पीछे की तरफ़ आते हो तो यहाँ पे अगेन कनेक्टिंग एलईडी नहीं है nexon में सेम टाइप का लाइट मिलता है जो आपको बेस मॉडल में मिलता है। और अगर आप ओवरऑल देखते हो, यहाँ पे ऊपर की तरफ़ आपको एक मेजर डिफरेंस दिखेगा जो मैं इंटीरियर में आपको बताऊँगा, वो है सनरूफ। सनरूफ दे रहे हैं ये बेस वेरिएंट में। इसके बदले में इनफैक्ट ये एलॉय व्हील्स अगर देते ना तो पूरा बेस वेरिएंट का लुक ही चेंज हो जाता है। लॉजिक वाली बात है, क्योंकि आप देखो ये जो इंटीरियर एक्सटीरियर में देखते हो ना तो डिज़ाइन जो व्हील कैप का डिज़ाइन है वो काफ़ी बेसिक सा लगता है, लुक को ख़राब कर देता है कार का। तो सनरूफ के बदले में मेरे हिसाब से यहाँ पे अगर एलॉय व्हील्स का ऑप्शन होता तो एक्सटीरियर के लुक्स को बढ़ा देता, या आप एक एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दे देते हैं, बट उसको ऐसा हो जाता ना कि ये सनरूफ हटा के आप एलॉय व्हील्स और एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले देते तो बढ़िया रहता, but X U V three XO में वो नहीं दे रहे। इंटीरियर की तरफ़ बढ़ते हैं जहाँ पे मेजर चेंज है। अब मेजर चेंज आपको दिखेगा सेंटर कंसोल के एरिया में। दोनों के दोनों कार्स में आप देख सकते हो कि जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो फ्लोटिंग इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो डैशबोर्ड के ऊपर प्लेस्ड है। यहाँ पे आप देखते हो तो काफ़ी बड़ा लगेगा आपको X U V three X O का इंफोटेनमेंट सिस्टम। जब आप शोरूम जाओगे आपको ऐसा लगेगा कि हाँ भाई टच स्क्रीन बड़ा है। आपको डीलरशिप पर भी ये बोलेंगे कि इसका टच स्क्रीन जो है सबसे बड़ा है इस सेगमेंट में, 10.25 इंच का है। इनफैक्ट हम बेस मॉडल के ऊपर वाले मॉडल में आपको इतना बड़ा टच स्क्रीन दे रहे हैं, कोई भी नहीं देता है, इवन nexon में नहीं मिलता है। But don't fall for this scam, क्योंकि इसमें एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले नहीं मिलता है। X U V three X O के जो बेस मॉडल वाले ऊपर वाला मॉडल है उसमें आपको 10.25 इंच का टच स्क्रीन सिस्टम तो मिलेगा, बट उसमें एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले नहीं है। और आप मुझे बता दो कि आज के टाइम में आप कोई भी infotainment system without Android Auto और एप्पल कारप्ले क्या यूज़ कर सकते हो या नहीं? बिल्कुल नहीं कर सकते हो। तो आपको एक फ़ोन होल्डर और आपका मोबाइल यूज़ करना होगा। This infotainment system will be of no use. So according to me ये इंफोटेनमेंट सिस्टम अगर नहीं देते ना तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होता, मैं बाहर से लगा लेता। बट जो nexon का जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है, मैं जानता हूँ कि पुराना है, छोटा है, बहुत लोग बोलेंगे कि आउटडेटेड है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये पंच के टॉप वेरिएंट में भी आता है, अल्ट्रोस के टॉप वेरिएंट में भी आता है। इस टाइम में ये अपडेटेड वाला नहीं है जो आज के टाइम में आपको बड़ा सा जो मिल रहा है 10.25 इंच का, बट ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ये बहुत अच्छा है। आपके इंजन के रिलेटेड आपको डेटा देता है, कितना माइलेज आप अचीव कर रहे हो, आपका ब्रे, ब्रेकिंग कैसे यूज़ कर रहे हो, आपको ड्राइविंग एफिशिएंसी और ब्रेकिंग का रेटिंग देता है। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों मिलता है। ये जो सिस्टम है ये हंड्रेड टाइम्स बेटर है जो आपको Mahindra X U V three XO में मिलता है।
और ये एक मेजर चेंज है। ये देख लो आप, यहाँ पे इस कार में आपको एक infotainment system with better speaker, better sound, और हरमान का जो साउंड सिस्टम है इसमें जो देते हैं ये काफ़ी अच्छा है। तो फॉर मी ये जो वेरिएंट है इट क्लियरली विंस टुडे, और मैं आपको इन डिटेल बताऊंगा कि क्या डिफरेंसेस है। बट जैसे बाकी के जो फीचर्स हैं दैट रिमेन्स द सेम, यहाँ पे कोई मेजर अपडेट्स या चेंजेस नहीं है। सबसे बड़ा चेंज है कि XUV 3XO में एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले नहीं मिलता है उनके इंफोटेनमेंट सिस्टम में। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएंगे और गलत प्रोडक्ट को बुक करेंगे क्योंकि वो नहीं जानते हैं कि सिस्टम जो मिलता है उनको वो काफ़ी बेकार सा सिस्टम है। Be educated, take the right decision, don't go for MX2 Pro variant. ये मुझे सबसे बेकार वेरिएंट लगा। It's my personal opinion, I have to be bold, very straightforward, और आपके पैसे बचाने के लिए मुझे ये क्लियरली बोलना है कि ये वेरिएंट इज़ नॉट गुड। अगर आप दोनों को कंपेयर कर रहे हो you can go for Nexon, but इस सेम प्राइस में आपको वेरी सिमिलर प्राइस में एक और वेरिएंट मिलेगा जिसके बारे में अभी मैं बात करने वाला हूँ, बट इन दोनों को मैं पहले ब्रेक डाउन करके आपको बताऊंगा। ऑलमोस्ट 1.5 लाख एक्स्ट्रा पैसा देने पे आपको एक, एक 10.25 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है जिसमें एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले नहीं है। इसमें चार स्पीकर्स है, मे बी साउंड सिस्टम अच्छा होगा, मुझे पर्सनली कुछ टेस्ट करना होगा, मैं यूजुअली साउंड एक्सपर्ट नहीं हूँ तो मैं इस पर कमेंट नहीं करता हूँ, बट फोर स्पीकर्स और 10.25 इंच का सिस्टम मिलता है जो मेरे हिसाब से इट्स नॉट गुड. इसका यूआई भी आप देखते हो तो काफ़ी बेसिक सा है। स्टीयरिंग ऑडियो कंट्रोल मिलता है जो अच्छी बात है, सिस्टम के साथ स्टीयरिंग ऑडियो कंट्रोल भी देना। एक हाईलाइट पॉइंट है, पॉइंट है इसमें रिमोट कीलेस एंट्री, आपको बटन से आप अनलॉक कर सकते हो, लॉक कर सकते हो, जो मुझे लगता है आज के टाइम में बहुत ज़रूरी है। और फॉलो मी headlamps मिलता है आपको, जो अगेन मुझे बहुत अच्छा लगा। So these variants are, uh, these thing, uh, these features are good, but they are not doing justice to the increased price. ये जो मैं आपको बता रहा था MX2 Pro, in addition to whatever I explained, आपको सिंगल पिल सनरूफ मिलता है और व्हील कवर मिलता है। मुझे लगता है कि सनरूफ नेसेसरी नहीं था, क्योंकि मैं जानता हूँ कि अभी एक ट्रेंड चल रहा है कि सनरूफ हमारे लिए जरूरी है, बट ये नेसेसरी फीचर बिल्कुल नहीं है। मुझे लगता है कि महिंद्रा जैसे ब्रांड्स या जो भी ब्रांड्स है उनको पहले नेसेसरी फीचर्स देना चाहिए जो फंडामेंटली रिक्वायर्ड है एक राइडर ड्राइवर के लिए। उसके बाद जो एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं जैसे सनरूफ, एयर प्यूरिफायर, ये सब उनको ऑफर करना चाहिए। आप मेजर जो बेसिक वाले फीचर्स है उसको हटा के ये सब एक्स्ट्रा फील गुड वाले फीचर्स हो गए ना, तो it does not hold a lot of value according to me. ये मेरा सजेशन है, याद रखिए। आज आप सनरूफ के चक्कर में ये गाड़ी ले लोगे, इसको रेयरली आप यूज करोगे। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सनरूफ एक अच्छा फीचर नहीं है, बट ये एक फील गुड एक्स्ट्रा फीचर है उनके लिए जिनके पास एक्स्ट्रा पैसा है। इनफैक्ट मुझे Nexon का स्मार्ट प्लस वेरिएंट काफी अच्छा लगा। इसमें आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम हरमान का मिलता है, जो मैं अप्रूव करूंगा। बोलूंगा कि ये सबसे अच्छा सिस्टम है, one of the best system है। मे बी इसका रेजोल्यूशन उस लेवल पर नहीं है, बट ये बहुत अच्छे से काम करता है without any lag, and it has good rear camera as well, which is missing in XUV 3XO। ये भी आपने नोटिस नहीं किया होगा।
चार स्पीकर मिलेगा, शार्क फिन एंटेना मिला है, मिलेगा इसमें, जो आई थिंक लुक्स को बढ़ा देता है। वो जो एंटेना जो पुराने वाले स्टाइल का एंटेना जो होता है इट्स एक्चुअली नॉट गुड तो अच्छा है, टाटा वाले हमेशा ये करते थे, बट अभी ये शार्क फिन एंटेना ऑफर कर रहा है। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों मिलता है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल रहा है, जैसे 3XO में दिया है। सारे के सारे पावर विंडोज है फाइनली भाई टाटा वालों ने दिया है। और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Nexon का गलती से भी स्मार्ट वेरिएंट मत लेना, पैसे बचाने के चक्कर में थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा लगा के एक लाख एक्स्ट्रा देके ये वाला वेरिएंट लेना, ये एब्सोल्यूट वैल्यू फॉर मनी है और ये बेस्ट वेरिएंट है Nexon के लिए एंड आपको यही लेना चाहिए अगर आपका बजट बहुत टाइट है। अगर आप स्मार्ट लेने वाले हो ना तो कैंसिल करके स्मार्ट प्लस ले लो, it is totally worth it for the additional features जो आपको मिलता है। बट यहाँ पे एक बहुत बड़ा कैच है, वो कैच ये है कि आपको लगभग सेम प्राइस में MX2 Pro के बदले में MX3 वेरिएंट मिलता है। ना वो this variant is quite interesting क्योंकि आप इसका प्राइस देखते हो ना तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा देना होगा ऑब्वियसली, मे बी पंद्रह बीस हज़ार एक्स्ट्रा देने के बाद आपको MX3 वेरिएंट मिलता है जो मिड लेवल पे आ जाता है। और ये जो MX3 वेरिएंट है ये बहुत ज़्यादा बेटर है MX2 Pro से। आपको मैं बताऊंगा क्यों। अब ये जो MX3 वाला वेरिएंट है इसमें आपको ना बहुत अच्छे अच्छे एडिशनल फीचर्स मिलता है। सबसे इंटरेस्टिंग फीचर लगा मुझे इसमें, ये जो भी है मोस्टली इंटीरियर में ही हो रहा है, जो भी चेंजेस मेजर चेंजेस है वो ये है कि इसमें आपको क्रूज कंट्रोल मिलता है। मैं मानता हूँ कि आप इस प्राइस रेंज में कार लेते हो तो क्रूज कंट्रोल के साथ लेना बेटर है, क्योंकि जब आपको क्रूज कंट्रोल मिलता है हाईवे में बहुत मदद करता है ये। जब आप इस कार को ओन करोगे आप खुद बोलोगे। और दूसरी बात है यहाँ पे वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले मिल रहा है with a nice infotainment system from Mahindra. उसके साथ आपको वायरलेस चार्जर मिल रहा है। मेरे हिसाब से ये कोई इंपॉर्टेंट फीचर नहीं है, बट uh, काफ़ी ट्रेंडी है। uh, मतलब इस टाइम में बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स देने की कोशिश कर रहे हैं। I do I won't say that you will use it extensively क्योंकि आपका फ़ोन भी गर्म हो जाएगा इससे, बट ये एक ऐसा फीचर है which is good to have considering कि टेक्नोलॉजी इंप्रूव होते जा रहा है और in the future we will see a lot of wireless chargeable phones. और ऊपर की तरफ देखते हो तो यहाँ पे एक आपको सनरूफ मिलता है, सिंगल पेज का सनरूफ है। तो ये कार मुझे लगता है कि फुली लोडेड है और मे बी दस या पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा देने पे आपको ऐसे अच्छे अच्छे फीचर्स इस कार में मिल रहा है। तो ये वेरिएंट जो है makes total sense to me, specially अगर आप इसको अभी Nexon स्मार्ट प्लस के साथ कंपेयर करोगे, this car is better considering जो फीचर्स इसमें आपको मिलता है। ये जो सिस्टम है ये 10.25 इंच का सिस्टम है जो Nexon के हरमान वाले सिस्टम से बड़ा है। इसमें वायरलेस चार्जर मिलता है जो Nexon में नहीं मिलता है, इसमें क्रूज कंट्रोल मिलता है जो Nexon में नहीं मिलता है। ये तीन फीचर मेरे हिसाब से आज के टाइम में एक नेसेसरी फीचर है और ये तीनों फीचर आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा, तो आप इस वेरिएंट की तरफ जा सकते हो। I think M X three variant और M X one variant is really good. और Nexon में अगर आपका बजट टाइट और आपको Nexon लेना है तो smart plus variant makes complete sense. But क्या इस वेरिएंट के साथ कंपीट करने के लिए Nexon का कोई मॉडल है, वो हम अभी देखते हैं। अभी हम बात करेंगे Nexon प्योर। अगर आप MX3 ले सकते हो, आपका बजट है 9.49 लाख तक बजट है और आप थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हो, मतलब एक शोरूम 10 लाख तक आप अफोर्ड कर सकते हो। आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे, MX3 और pure model. Pure model fully loaded है। एक वेरिएंट में जब Nexon बेटर परफॉर्म करता है और उसके अगले वेरिएंट में XUV 3XO better perform करता है और उसके अगले वेरिएंट में Nexon बेटर परफॉर्म करता है, तो ये काफी क्लोज है दोनों का बैटल वेरिएंट कंपैरिजन की अगर हम बात करते हैं। तो don't fall for this trick कि Mahindra XUV 3XO is priced well in all the variants, बिल्कुल गलत है। Nexon भी बहुत अच्छा वैल्यू ऑफर करता है in few of those variants और बहुत बेकार वैल्यू ऑफर करता है in some of these variants. XUV 3XO का जो बेस मॉडल है इस टाइम में I think is one of the best base model offered in any car, but only if they don't increase the price of this. जो Nexon का प्योर मॉडल है उसमें आपको एलईडी headlamps मिलता है, एलईडी टेल लैम्प मिलता है, व्हील कवर मिलेगा, रूफ रेल मिलेगा, रेयर एसी वेंट और टच बेस्ड एचवैक कंट्रोल। तो वो गंदा सा तीन जो नॉब है जो पूरे डिजाइन को खराब कर देता है वो भी रेक्टिफाई हो जाएगा। पावर आउटलेट जो है रेयर के भी, रेयर पावर आउटलेट वो भी मिलेगा आपको इसमें। फॉलो मी headlamps, रिमोट वाला सिस्टम है, अमेजिंग, क्योंकि यहाँ पे रिमोट मिलता है आपको और आप सोचो जो रिमोट वाला सिस्टम है वो काफी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप देखते हो तो pure model is one of those variant which you can consider. 10.16 inch का बहुत अच्छा सिस्टम मिलेगा आपको इसमें, जिसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले मिलेगा। जो रूफ लाइन है वो निटेड है, एक प्रीमियम एक्सपीरियंस आपको ऑफर करेगा और वॉइस कमांड्स मिलेगा इसमें। एक बार ये जो वेरिएंट है इसको एक्सटीरियर और इंटीरियर थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे और डिसाइड करेंगे कि क्या ये वेरिएंट हमारे MX2 Pro से बेटर है या MX3 से बेटर है। तो पर्सनली जो आप एक्सटीरियर डिज़ाइन देखते हो ना, तो प्योर मॉडल में यहाँ पर ना टाटा वालों ने एक बहुत बड़ा गलती किया है, वो ये है कि इनका जो एक्सटीरियर जो डिज़ाइन है यहाँ पे अभी भी ये लोग डोर हैंडल जो है वो बॉडी कलर नहीं दे रहे हैं। एटलीस्ट प्योर मॉडल में उनको देना चाहिए था। जो व्हील कैप का डिज़ाइन है वो ठीक है, बट साइड मिरर में भी सेम प्रॉब्लम है, ये बॉडी कलर नहीं है। यहाँ पे कम से कम एक पियानो ब्लैक फिनिश वो दे सकते थे। बहुत अजीब सा दिखता है, अभी भी ऐसा लगता है कि ये बेस वेरिएंट ही है। ऑलमोस्ट एक्स शोरूम 10 लाख का है ये, तो यहाँ पे कम से कम हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ चेंजेस करेंगे। अब यहाँ पे देखो उन्होंने रूफ रेल दिया है Nexon में बेस वेरिएंट में। अब ये रूफ रेल देने से दे, देने से अच्छा ये लोग एक बॉडी कलर्ड हैंडल दे देते जो लुक्स को बहुत एनहांस कर देता। यहाँ पे जो हैंडल है वो बॉडी कलर नहीं है, एक नॉनसेंस वाला ये लोग ने रूफ रेल दिया है। मुझे नहीं लगता है कि कोई सेंस बनता है इसका। लुक्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है। यहाँ पे डोर हैंडल अगर बॉडी कलर्ड होता, क्योंकि पहली बात तो ये देख के कोई भी बोल देगा कि यहाँ पे ये बेस मॉडल है, सामने के तरफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट एक एक बहुत बढ़िया चीज़ है, यहाँ पे आपको अभी एलईडी लाइट मिलेगा प्योर मॉडल में, which is again good, looks को भी एनहांस करेगा और विजिबिलिटी भी बेटर रह सकता है। पीछे के लुक्स की बात करें तो अगेन यहाँ पे एलईडी एलिमेंट्स है प्योर में, जो अगेन लुक को एनहांस कर देता है। तो आप इतना सब कर सकते हो, तो ये रूफ रेल हटा के यहाँ पे हैंडल बार कलर दे देते। जो इसका जो डिजाइन है व्हील कैप का, that is good, but I think यहाँ पे एक ब्लैक कलर वाला देते तो बेटर होता, जैसे पंच के एडवेंचर वेरिएंट में आता है। अभी इंटीरियर में आते हो, जैसे मैं आपको बता रहा था कि इसमें आपको एक बड़ा सा डिस्प्ले मिलता है, स्पीडोमीटर क्लस्टर मिलता है, बट यहाँ पे आप देखते हो तो ये काफ़ी बेसिक सा है। अगर डिज़ाइन की बात करें काफ़ी क्लटर लगता है। मुझे पर्सनली लगा कि ये इसका design is not very good looking, but it's an all digital instrument cluster. एक मुझे यहाँ पे कंप्लेंट है, मुझे लगा कि टाटा Nexon में अगर इसको वो नॉर्मल वाला एनालॉग सिस्टम देते पैसा बचा के, और यहाँ पे जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है एक बड़ा वाला इंफोटेनमेंट सिस्टम देते ये लोग, जो मे बी टॉप वेरिएंट में मिलता है, तो आप सोच लो that would have made sense. अगर वो नहीं हो रहा, आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे एक बड़ा सा इंफोटेनमेंट सिस्टम देने, आप ये वाला जो टच स्क्रीन वाला सिस्टम है वो भी हटा के बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम देते तो ये वेरिएंट बहुत ज़्यादा वैल्यू ऑफर करता। बट सेम पुराना वाला हरमान का छोटा सा सिस्टम मिलता है इसमें आपको, और जो सेंटर कंसोल एरिया है वो अभी बहुत ज़्यादा इंप्रूव्ड है, क्योंकि यहाँ पे आपको आ, एक टच सिस्टम मिलता है, फेदर टच के बटन्स मिलेंगे। उसके अलावा यहाँ पे आप ओवरऑल डिज़ाइन देखते हो तो इट इज़ वेरी सिमिलर. दूसरी बात, यहाँ पे चारों पे चारों पावर विंडोज मिलते हैं आपको, इलेक्ट्रिकली रिट्रैक्टेबल मिरर्स मिलते हैं, जो मुझे लगता है कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सा फीचर है। But cruise control is missing. And also the rear seat की बात करें तो अगेन सेम चीज़ है, यहाँ पे भी आपको फिक्स्ड वाला एड्रेस नहीं मिलेगा, यू कैन एडजस्ट इट. उसके अलावा यहाँ पे एक रेयर एसी वेंट में मिलता है, nothing much has changed here. अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो वेरिएंट है it is value offering value, but it cannot match MX3 variant. MX3 variant is still the one that is better, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत बढ़िया फीचर्स मिलते हैं, लाइक 10.25 इंच बड़ा सा टच स्क्रीन सिस्टम, जो आई थिंक एक डेफिनेटली एक बेटर सिस्टम है आपके Nexon प्योर में, जो अभी भी छोटा वाला हरमान का मिलता है। वायरलेस एंड्रॉइड और एप्पल एप्पल कारप्ले नहीं मिलता आपको, इसमें क्रूज कंट्रोल भी नहीं मिलता है, जो बहुत अमेजिंग फीचर है इस प्राइस में। And also sunroof is an additional feature that you get और that you do not get on Pure. So हाँ, मैं आपको बता देता हूँ, winner is MX3 variant, जो मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा वैल्यू ऑफर करता है, एंड MX1 variant जो काफ़ी अच्छा वैल्यू ऑफर करता है। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बेस मॉडल लेना चाहते हो, it makes more sense to go for अभी MX3 Pro variant में ना बहुत सारे चेंजेस है एक्सटीरियर में। एक्सटीरियर में देखते हो तो यहाँ पे एक नया व्हील कैप का डिजाइन है। I personally did not like it, अगर आपको पसंद आए तो बताइए।
जो पीछे वाला जो कनेक्टिंग टेल लैंप है वो इस वेरिएंट में आपको मिलता है, जो अगेन अभी लुक्स को एनहांस करता है। मुझे लगता है कि इनका हाईलाइट पॉइंट है X U V three X O में, और वो आपको M X three pro variant में मिलता है। सामने की तरफ देखते हो तो यहाँ पे अभी आपको एल ई डी हेडलाइट्स और उसके साथ डी आर एल भी मिलता है, जो लुक्स को बहुत ज़्यादा एनहांस करता है। ऊपर की तरफ आते हो तो यहाँ पे आपको सनरूफ मिलता है, which is also available in the previous variant. ये एक्सटीरियर के चेंजेस है, अभी आपने ये नोटिस कर लिया है। तो अभी हम अंदर जाएंगे और आपको मैं बताऊंगा इंटीरियर में क्या चेंजेस है। इंटीरियर में जाओगे तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिखेगा कि मेजर चेंजेस नहीं है। ये जो मैं आपको वेरिएंट दिखा रहा हूँ ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है, but M X three pro variant के मैनुअल में भी कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे आपको सेम सिस्टम मिलता है इंफोटेनमेंट का, तो no difference here. You get cruise control, you get all the other additional features that you are getting in the previous variant. तो इसमें आपको बहुत सारे चेंजेस नहीं दिखेंगे। तो हमें ये पता चला अभी कि जो M X three pro variant जो है it is only exterior looks. तो एक्सटीरियर लुक्स के लिए आप एक्स्ट्रा पैसा दे सकते हो तो दे दो, बट आप एक बार सोच लो कि ये जो एक्सटीरियर वाले फीचर्स है it is, uh, mostly related to the lights. ठीक है, लाइट्स के चेंजेस के लिए आप अगर एक्स्ट्रा पैसा दे सकते हो 9.99 लैक्स, तो मे बी जहां पे मैं रहता हूँ ये ऑलमोस्ट ऑन रोड <laughs> 12 लाख का है, और 12 लाख में आपको ये जो फीचर्स है इट्स ऑल एक्सटर्नल फीचर्स, जो आ, कोई भी देख के बोल सकता है कि हाँ भाई ये बेस मॉडल नहीं है, कम से कम ये मिड वेरिएंट लिया है। तो अगर आप वो चाहते हो तो आपके पास ये एक ही ऑप्शन है, आपको ये लेना ही होगा, क्योंकि इसी वेरिएंट में आपको वो सारे एडिशनल फीचर्स मिलते हैं। अभी इसके कंपीटिंग वेरिएंट की तरफ आते हैं now, which is going above 12 lakh on road. So अभी इसको जस्टिफाई करना बहुत ज़रूरी है if Tata is pricing it above 9.99 lakh, क्योंकि 9.99 लाख के अबव आप, अ, प्राइस होता है तो उसमें आपको टैक्स देना होता है, जिससे प्राइसेस और बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। So they have to justify the pure S variant जिसका प्राइस है 10.30 लैक्स, जहां तक आज हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे आपको voice assisted electric sunroof, anti glare IRVM और ऑटो headlamps और रेन सेंसिंग वाइपर्स मिलता है, जो मुझे लगता है कि इज नॉट गुड, क्योंकि एक्सटीरियर में कोई मेजर चेंजेस नहीं है। एक बार हम प्योर एस का मॉडल देख लेते हैं एक्सटीरियर और इंटीरियर में, उसके बाद आपको मैं बताऊंगा is it really worth paying so much for this. With the first look I am very disappointed, क्योंकि आप एक्सटीरियर में देखते हो तो सेम प्रॉब्लम अभी भी है कि इसका जो डोर हैंडल्स है ये बॉडी कलर्ड नहीं है, ये एक बेस मॉडल का फील और लुक देता है। यहाँ पे सीरियसली Nexon में काम होना चाहिए था, क्योंकि जब आप ऑलमोस्ट 13 लाख का पैसा दे रहे हो on road, it completely makes no sense at all कि ये लोग अभी एक्सटीरियर में ये सब चीज़ें मिसिंग है, जैसे कि बॉडी कलर्ड ग्रैब हैंडल्स। आप सनरूफ दे सकते हो, रूफ रेल दे सकते हो, बट आप एक बॉडी कलर्ड डोर हैंडल नहीं दे सकते, उसका क्या सेंस बनता है? प्लीज एक्सप्लेन टाटा, क्योंकि आई रियली डोंट नो। अभी हम एक्सटीरियर में देखते तो काफ़ी डिसअपॉइंटेड है कि 10.3 लैक्स में इतने ये फीचर्स मिसिंग है और अभी भी ये बेस मॉडल का फील दे रहा है। इंटीरियर की तरफ आते हैं तो इंटीरियर में आप देखते हो again it is not very exciting, थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है क्योंकि यहाँ पे भी आपको सेम इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, इसमें क्रूज कंट्रोल मिसिंग है। आई थिंक दो वेरिएंट पहले ही XUV 3XO में आपको क्रूज कंट्रोल अवेलेबल था, इस वेरिएंट में क्रूज कंट्रोल अवेलेबल नहीं है, which is very very disappointing from Tata. I think जो भी एक्स्ट्रा फीचर्स ये लोग दे रहे हैं इस वेरिएंट में, इट्स नॉट गुड। अभी हम फिर से वेरिएंट डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। अब ये जो वॉइस असिस्टेड इलेक्ट्रिक सनरूफ है, एंटी ग्लेयर IRVM और ऑटो headlamps, उसके साथ रेन सेंसिंग वाइपर्स, क्या आपको लगता है कि is it worth paying that extra money for these features which are not very useful? ये आप मुझे बताइए, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो वेरिएंट है इज हाईली ओवरप्राइज्ड एंड इसका प्राइसिंग बिल्कुल भी सही नहीं है और टाटा को इस पर ज़रूर काम करना चाहिए। इसके पहले भी मैं बोलता था कि nexon का जो प्राइसिंग है इज़ नॉट गुड, और आज मैं इसको एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ आपको अच्छे से variant wise, so that I can tell you right now that इसके पहले जो मैं प्राइसिंग की बात कर रहा था मेक्स कंप्लीट सेंस। अभी भी some of the things that मुझे लगता है कि इस वेरिएंट में होना चाहिए था वो है अंदर जो हैंडल्स मिलता है आपको, यहाँ पे थोड़ा क्रोम फिनिश या मे बी कलर वाला फिनिश दे सकते थे, दैट इज मिसिंग। उसके अलावा क्रूज कंट्रोल दे सकते थे इस वेरिएंट में, that is also missing. Infotainment system थोड़ा सा बड़ा हो सकता था। So according to me this variant makes no sense and ये एकदम बेकार सा वेरिएंट है। अभी मैं इन सारे जो वेरिएंट जो मैंने आपको बताया इसको मैं अभी ब्रेक डाउन करके बताऊंगा कि कौन से वेरिएंट्स आपको अवॉइड करना चाहिए दोनों nexon और XUV 3XO में। पहली बात तो the winner, the most value for money variant आज के लिए है क्लियरली XUV 3XO का MX1 वेरिएंट। आपको डेफिनेटली कंसिडर करना चाहिए MX1 का वेरिएंट। अगर आप nexon खरीदना चाहते हो देन आप डेफिनेटली, uh, nexon के स्मार्ट वेरिएंट की तरफ भी जा सकते हो, but let me tell you that it is not the most value for money variant if you are comparing it to XUV 3XO। But अगर आपको nexon ही लेना है देन आई थिंक स्मार्ट वाला variant makes sense, it's not as bad. MX2 variant मेरे हिसाब से आपको अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स मिसिंग है। स्मार्ट प्लस वाला वेरिएंट जो है वो भी काफ़ी अच्छा वैल्यू ऑफर करता है। कोई भी nexon का वेरिएंट बहुत ज़्यादा वैल्यू ऑफर नहीं करता है, बट अगर आपको nexon लेना है you can go for smart या smart plus, but the 3XO का MX2 Pro वाला जो वेरिएंट है डोंट गो फॉर दैट क्योंकि it makes no sense to me.
जब आपके पास एम एक्स थ्री वाला वेरिएंट है which makes total sense go for M X three variant जहाँ पे आपको वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले मिलता है, जो आज के टाइम में ज़रूरी है। क्रूज कंट्रोल मिलता है just for maybe fifteen twenty thousand extra cruise control Android Auto Apple CarPlay wireless charger wheel cover single pane sunroof आपके आधा पैसा यहाँ पे बच जाएगा। ठीक है, नहीं तो आपको बाहर से लगाना होगा। So X U V three XO का एम एक्स थ्री वेरियंट और एम एक्स वन वेरियंट आज के विनर्स है। इस सेगमेंट का one of the best valued variants है as long as the price don't change please don't go for smart S plus S variant Nexon का it does not have any value Pure की बात करें तो प्योर का भी मुझे उतना ग्रेट नहीं लगा but at least it is better to go for Pure than Pure S Pure S के लिए जाने का कोई सेंस नहीं बनता है। Don't go for Pure S अगर आपको प्योर एस लेना है तो प्योर ही ले लीजिए। That is slightly better so दोस्तों I know all of this is messy but मैं आपको अभी ब्रेक डाउन करके बताता हूँ। बट उसके पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको। यहाँ पे मैं only base variant M X three pro तक कवर किया हूँ। अगर आप चाहते हो इसके अगले वेरिएंट्स को मैं कंपेयर करूँ nexon के साथ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं क्यों नहीं कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि मिड और हायर वेरिएंट्स का उतना डिमांड होगा nexon और X U V three X के कंपेरिजन में, इसीलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। बट अगर आप मुझे डिमांड करते हो तो मैं इस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। एंड दोज वेरिएंट्स अगर मैं बनाऊंगा और कोई वीडियो नहीं देखेगा तो मेरा मेरा भी मेहनत वेस्ट हो जाएगा, ठीक है? तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए if you want आपको जो भी कार का जो भी वेरिएंट कंपैरिजन देखना है वो जल्दी से बताइए I will cover it तो एम एक्स वन वेरियंट की तरफ आप जा सकते हो, बिल्कुल एम एक्स वन वेरियंट ले सकते हो बेस्ट बेस मॉडल है इस टाइम पे। अगर बजट टाइट है आपको इस सेगमेंट में कार लेना है go for M X one अगर आप nexon लेना चाहते हो तो डेफिनेटली आप प्योर की तरफ जा सकते हो। प्योर एक अच्छा वेरिएंट है जहाँ पे ठीक ठाक फीचर मिलता है। अगर आप स्मार्ट और स्मार्ट प्लस एस को अगर कंपेयर करते हो nexon का pricing is all over the place इस सेगमेंट में best variant wise pricing Mahindra X U V three XO का है और वर्स्ट प्राइसिंग वेरिएंट वाइज और फीचर डिस्ट्रीब्यूशन nexon वालों का है। I am disappointed क्योंकि टाटा नोन था उनके वेरिएंट डिस्ट्रीब्यूशन और फीचर लिस्ट के लिए बट आज के लिए Nexon is completely overpriced and X U V three XO is pure value for money दोस्तों if you did not like any part of this video और आप इस चीज़ से एग्री नहीं करते हो जो मैं ओपिनियंस आपको दे रहा था आज तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में अगेन बता सकते हो, मेरे चैनल को फॉलो करते हो तो थैंक यू सो मच अगर नहीं करते हो तो प्लीज़ कर लीजिए। Be a part of the family. I will see you again. Take care. Always drive safe. Wear your seat belt. Bye bye.